हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत करता हूं अपने इस चैनल L.P.M.S. Classes में। दोस्तों, हमने पिछले video में पढ़ा था भारतीय दंड संहिता 1860 का सामान्य प्रस्तावना का जो ये सात पॉइंट है, जिसमें से एक पॉइंट हमने पढ़ा था अपराध की प्रकृति और परिभाषा। ठीक है, आज हम उसका दूसरा पॉइंट पढ़ेंगे, अपराध के तत्व, elements of crime. ठीक है, तो आज हम देखने वाले हैं कि अपराध के तत्व कितने होते हैं। ठीक है, चलिए आगे हम स्टार्ट करते हैं। अपराध के तत्व चार होते हैं। कितने होते हैं? चार। तो एक में क्या है? एक मानव। किसी भी अपराध को होने के लिए एक आदमी का होना जरूरी है। क्लियर हुआ आपको? दूसरा में क्या है? ऐसे मानव के मन में एक दुराशय, दुराशय का मतलब एक गलत इंटेंशन। ठीक है, ठीक। और तीसरा क्या है? ऐसे आशय को पूरा करने के लिए किया गया कार्य। और चौथा क्या है? ऐसे कार्य द्वारा किसी दूसरे मानव या संपूर्ण समाज को क्षति। देखिए, इन चारों को समझना बहुत ज़रूरी है। ये हर एग्जाम में क्वेश्चन आता ही है कि अपराध के तत्व क्या हैं, चरण क्या हैं। तो चरण मैं बाद में पढ़ाऊंगा, अभी तत्व को देखते हैं। ठीक है, तो ये तत्व कितने होते हैं? आप इससे पूछेंगे कि अपराध के कितने तत्व हैं, तो आप बताएंगे चार। कि कौन कौन से? एक में तो एक मानव का होना जरूरी है, दूसरा दुराशय होना जरूरी है उस मानव के अंदर। ठीक है, तीसरा कि उस आशय को पूरा करने के लिए कोई कार्य किया जाए। ठीक है, और चौथा कि ऐसे कार्य द्वारा किसी दूसरे मानव या संपूर्ण समाज पर क्षति। ठीक है, तो आप ऐसे याद रखेंगे इसको, एक में मानव, दो में दुराशय, तीन में कार्य और चार में क्षति। क्लियर है? तो ये चार चीज करने के बाद ही हम अपराध होता है। ये चार चीज के बिना अपराध हो ही नहीं सकता। क्लियर है? तो ये मेन पॉइंट है, आप इसको याद रखिएगा। अब चलिए इन चारों को वन बाय वन करके एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। मानव, पहला हमने देखा था ना मानव, तो मानव के बारे में देखते हैं। किसी कार्य को अपराध के रूप में विधि द्वारा दंडनीय होने के लिए किसी मानव द्वारा किया जाना चाहिए। ठीक है, किसी भी अपराध को होने के लिए, दंडित अपराध के होने के लिए कोई मानव द्वारा किए होना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्राचीन वैदिक संस्थाओं में क्षति के लिए पशुओं और निर्जीव पदार्थों को दंड दिए जाने के हमें पर्याप्त उदाहरण मिलते हैं। यदि कोई पशु ने अपराध किया तो उसे दंडित किया जाता था या निर्जीव पदार्थ राज्य सीमा के बाहर फेंक दिया जाता था, तो बदले की भावना संतुष्ट हो जाती थी। देखिए दोस्तों, पहले के समय क्या होता था कि जानवर हो या निर्जीव हो, उनको भी ये कहा जाता था कि इन्होंने भी अपराध कर दिया, उन्हें पत्थरों द्वारा मारा जाता था और जो निर्जीव चीज़ें होते थे उनको राज्य से निष्कासित कर दिया जाता था। तो आदमियों के अंदर क्या था उस समय कि बदले की भावना था, तो उनको खुशी होती थी, ठीक है। अब जैसे आपको एक एग्जांपल दूँ छोटा सा, अपने घर वगैरह अपने घर वगैरह में देखा होगा कि बच्चे गिर जाएं तो क्या करते हैं कि उस मिट्टी को या जहाँ पे गिरे उसको मारते हैं कि चलो इसको मैंने मार दिया, है ना। तो ये पहले से चला आ रहा है ये चीज़ें, तो ऐसे पहले हुआ करता था, मगर अब किसी अपराध के लिए मानव का होना ज़रूरी है, पशु वगैरह का नहीं, ठीक है। ये प्राचीन वैदिक संस्था के बारे में मैंने बताया कि उस समय पशुओं को भी ऐसे ऐसे मतलब उनको मारा जाता था, क्राइम करने मतलब उनसे कुछ हो जाता था ये पत्थरों से, और निर्जीव चीज़ चीज़ों से अगर कोई क्राइम हो गया का मतलब ये है कि जैसे कोई निर्जीव चीज़ है, कोई पत्थर रखा हुआ है और आप जा रहे हैं और आपके पैर में पत्थर लग गया, तो उसको कहते थे कि उस पत्थर ने, उस निर्जीव चीज़ ने आपको क्या किया, क्राइम कर दिया, तो उसको भी राज्य से बाहर फेंक देते थे, ठीक है, जिससे उनका बदले की भावना संतुष्ट हो जाती थी। अच्छा, आगे देखते हैं। बेरिंग गोल्ड की पुस्तक क्यूरियोसिटी ऑफ ओल्डन टाइम्स है, ठीक है, इसमें स्पष्ट रूप से इस तथ्य की पुष्टि करती है। उदाहरण की तरह समझते हैं, यदि किसी फसल उगे खेत में खेत के मालिक के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति का गधा पाया जाता था तो उसका एक कान काट लिया जाता था। मतलब मानिए कि आपने अपने खेत में कोई भी चीज़ को मतलब बोया है, उगा रहे हो आप, ठीक है, आपने खेती कर रहे हो, तो उसमें अगर किसी भी व्यक्ति का कोई एनिमल चला जाता है, जानवर चला जाता है, तो क्या होता था उस समय कि उसका एक कान काट लिया जाता था, और यदि वह उसी अपराध को दोबारा करता तो उसके दूसरे कान से भी हाथ धो बैठता था। मतलब पहले वो जानवर अगर आपके खेत में चला गया तो पहले उसके कान काट दिए जाते थे, और दूसरे में क्या किया जाता था, अगर दोबारा फिर से वो चला जाता है उसी खेत में तो उसको फिर दोबारा दूसरा कान भी काट लिया जाता था। <laughs> चलिए कोई बात नहीं, आगे हम देखते हैं। और ये हमने अभी जो देखा ये कब के देख रहे थे हम, प्राचीन वैदिक संस्थाओं में ऐसा हुआ करता था। अभी मध्यकालीन यूरोप में देखते हैं कि क्या क्या होता था ऐसा। तो ये अपराधी वन्य पशु द्वारा की गई अपील कोई असाधारण बात नहीं थी, ये मध्यकालीन यूरोप की बात है। पशु के मौलिक को पशु द्वारा, पशु के मालिक को पशु द्वारा किए गए दोषपूर्ण कार्य के लिए दंड दिए जाने के भी प्रमाण हमें मिलते हैं।
अब उदाहरण के द्वारा इसे भी समझते हैं। यदि किसी बैल ने किसी व्यक्ति को सींग मार दिया, भोंक दिया, जिससे कि उसकी मृत्यु हो गई, तो बैल को पत्थरों से मारा जाता था तथा उसके मालिक को हमेशा के लिए समाप्त कर दिया जाता था। कभी-कभी न्यायालयों में पशुओं को साक्षी के रूप में स्वीकार किए जाने के भी प्रमाण मिलते हैं। एथेंस में दुर्घटनावश किसी की मृत्यु यदि बैल या किसी पत्थर से हो जाती थी तो उसे राज्य सीमा से बाहर कर दिया जाता था। यहाँ तक कि इंग्लैंड में भी यदि गाड़ी के पहिए या किसी वन्य पशु या वृक्ष से किसी की मृत्यु हो जाती थी तो उसे व्यक्ति के लाभ के लिए उसे राज्य द्वारा आहत कर दिया जाता था, अपहत कर दिया जाता था। मतलब इसको दोबारा ग्रहण नहीं कर सकते हो, मतलब उसको उस राज्य से हटा ही दिया जाता था, निष्कासित कर दिया जाता था। ठीक है, मगर अब ऐसा कुछ नहीं है। अब ये सब चीज़ ये पहले की है। अब क्या है कि किसी भी अपराध के लिए एक मानव का होना जरूरी है। क्लियर हुआ आपको? ये कुछ अपवाद थे जो पहले हुए हैं, उसको मैंने बताया आपको। अब देखते हैं दूसरा क्या था, मानव के मन में दुराशय। दूसरा क्या था? दुराशय। तो अब दुराशय के बारे में समझते हैं। इसको बोलते हैं मेंसरिया। क्या बोलते हैं? मेंसरिया। मात्र कार्य किसी को अपराधी नहीं बनाता यदि उसका मन अपराधी न हो। ठीक है, ये एक मतलब याद रखेंगे कि दुराशय का मतलब क्या है कि मात्र कार्य, आपका काम किसी को अपराधी नहीं बनाता यदि उसका मन अपराधी नहीं हो। अगर आपके मन में गलत नहीं हो तो आपका काम अपराधी आपको नहीं बनाता। ठीक है, एक्चस नॉन फैसिट रिजम निसी मेंसिट रिया। ठीक है, ये है, यह आपराधिक विधि की एक सुविदित उक्ति है। इसका अर्थ यह है कि कार्य स्वयं किसी को दोषी नहीं बनाता जब तक कि उसका आशय दुराशय वैसा ना रहा हो। ठीक है, इस उक्ति से एक दूसरी उक्ति निकलती है, मेरे द्वारा मेरी इच्छा के विरुद्ध किया गया कार्य मेरा नहीं है। Actus me invento factus non est est mens actus. ये एक दूसरा उक्ति है। ठीक है, तात्पर्य यह है कि किसी कार्य को दंडनीय होने के लिए इच्छित होना चाहिए या स्वेच्छा से किया गया कार्य आपराधिक आश या दुराशय से किया गया किया गया होना चाहिए। अतः अपराध को गठित करने के लिए आशय एवं कार्य दोनों का संगामी होना आवश्यक है। ठीक है, मतलब अपराध होने के लिए आपके मन में आपका जो काम है वो आपको अपराधी नहीं बनाएगा, जो आपके मन में दुराशय है, गलत भावना है, वो आपको अपराधी बनाएगा। ठीक है, तो अभी तक हमने दो चीज़ देखा कि अपराध के लिए एक तो मानव की जरूरी है, किसी आदमी का होना जरूरी है, दूसरा उसके मन में दुराशय का होना जरूरी है। तीसरा क्या था? आपराधिक कृत्य, जिसे एक्चस रियस कहते हैं, एक्चस रियस कहते हैं। एक्चस रियस क्या है? आपराधिक कृत्य। अब इसको समझते हैं। तीसरा, किसी अपराध के लिए एक व्यक्ति तथा उसका दुराशय ही पर्याप्त नहीं है, क्योंकि किसी मनुष्य के आशय को हम नहीं जान सकते। किसी व्यक्ति के विचार विचारणीय नहीं है। दंडनीय होने के लिए आपराधिक आशय को किसी स्वेच्छापूर्ण कार्य या लोप के रूप में अवश्य स्पष्ट होना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि मानिए आप एक व्यक्ति भी हैं, ठीक है, आपके अंदर दुराशय भी है, मतलब गलत भावना भी है, मगर जब तक आप उस दुराशय, उस गलत भावना को इम्प्लीमेंट नहीं करते, आपराधिक कृत्य नहीं करते, तब तक अपराधी आप नहीं माने जाएंगे। ठीक है, आगे देखते हैं। कुछ लोप ऐसे हैं जिन्हें दंडनीय दंडीय घोषित किया गया है, परंतु अन्य दंडनीय नहीं है। यदि अ पत्नी की, मतलब एक व्यक्ति या अ मान लीजिए या ए मान लीजिए, अपनी पत्नी तथा बच्चों को भूख से मरने देता है तो वह एक अपराध करता है, क्योंकि पत्नी तथा बच्चों के भरण पोषण के लिए विधित दायित्वहीन है। उस व्यक्ति का दायित्व है कि अपने बच्चे और पत्नी का भरण पोषण, खाना पीना दे। अगर भूखे मर रहा है तो व्यक्ति दोषी होगा। क्लियर है आपको? दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। यदि नदी में तैरते हुए एक व्यक्ति है, उसका म मान लीजिए या बी मान लीजिए, एक व्यक्ति है, किसी कठिनाई का अनुभव करता है तैरते हुए, तथा बहुत से लोग जिसमें से कुछ अच्छे तैराक भी हैं, नदी के किनारे खड़े। अब म को यदि नदी में डूबते हुए देखे हैं, परंतु वे लोग उसे बचाने का कोई प्रयत्न नहीं करते हैं, तो यहाँ किसी भी निष्क्रियता को माँ की मृत्यु के कारण नहीं माना जाएगा। क्लियर है आपको? देखिए, आपका एक कर्तव्य बनता है कि आप उसको बचा सकते हैं, बचा लेते हैं, मगर अगर आप नहीं बचाते हैं तो ये आपका कोई अपराध नहीं है। क्लियर है आपको? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है ये तीन देख लिए कि पहला क्या, एक मानव होना चाहिए, दूसरा उसके मन में दुराशय होना चाहिए, और तीसरा आपराधिक कृत्य। अगर ये तीनों हैं तो ठीक है। उसके बाद चौथा क्या कहता था, मानव की क्षति, injury to human being. Clear है? ये लास्ट है। इन चारों से मिलकर ही अपराध बनते हैं। तो तीन हमने देख लिया, अब चौथा देखते हैं, मानव की क्षति। भारतीय दंड संहिता की धारा 44 द्वारा परिभाषित क्षति शब्द किसी इस प्रकार की हानि की घोतक है जो किसी व्यक्ति के शारीरिक, मन, ख्याति या संपत्ति को अवैध रूप से कारित हुई हो।
किसी क्षति किसी दूसरे व्यक्ति या किसी के शरीर अथवा संपूर्ण समाज को अवैध रूप से पहुंचाई गई होनी चाहिए। उदाहरण, पहला उदाहरण देखते हैं। भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ चौरानवे के अंतर्गत द्विविवाह का अपराध कुछ मामलों में आपराधिक कृत्य यदि भी पूर्ण न हुआ हो तो अर्थात किसी व्यक्ति को क्षति न हुई हो फिर भी अपराध गठित हो जाता है। जैसे पूर्ण विवाह, द्विविवाह, मतलब एक शादी आप कर रखे हैं, दूसरा शादी फिर कर लिए, इसमें क्षति आपको कुछ नहीं हुई है, मगर क्या है, ये फिर भी अपराध है। ये प्रारंभिक अपराध के मामले हैं। अब उदाहरण दूसरा देखते हैं। प्रयत्न, अटेम्प्ट, दुष्प्रेरक, अबेटमेंट और षड्यंत्र, कॉन्स्पिरेसी, ठीक है। इसके अतिरिक्त ऐसा भी अपराध हो सकता है जिसमें न आपराधिक कृत्य हो और न ही किसी व्यक्ति को क्षति। ये गंभीर अपराध के मामले हैं जिन्हें समाज में शांति बनाए रखने के लिए उद्देश्य से राज्य घटना घटित होने के पूर्व ही अपने नियंत्रण में ले लेता है। इसका मतलब क्या है कि जैसे कि आपने देखा होगा कि कोई पुलिस को पता चलता है कि ये व्यक्ति आज हमला करने वाला है किसी पे या कुछ गलत पब्लिक प्लेस में अ, कुछ करने वाला है, तो जैसे पुलिस को अंदेशा होता है पुलिस उसको अरेस्ट कर लेती है, ठीक है। निरोधक कार्रवाई के तहत उन्हें अपराध घोषित किया जाता है, ठीक है। उदाहरण के द्वारा समझते हैं। दंड संहिता की धारा 399 के अंतर्गत डकैती डालने के लिए तैयारी करना तथा धारा 402 के अधीन डकैती डालने के उद्देश्य से इकट्ठा होना, ठीक है, ये भी क्राइम है, तो आपको पहले ही अरेस्ट कर लिया जाता है। क्लियर है आपको? चलिए, तो आज हमारा ये जो सामान्य प्रस्तावना था, ये उसका दूसरा जो दूसरा टॉपिक हमने आज पढ़ा वो यहाँ क्लियर होता है, अपराध के तत्व। तो आपको अब याद हो चुके होंगे ना कि चार तत्व है, मानव, दुराशय और दुराशय को के द्वारा किया जाना काम और उसके बाद क्षति। चार चीज को याद रखेंगे आप। अब दोस्तों हम यहीं पे इस लेक्चर को समाप्त करते हैं। अगला भाग में हम पढ़ेंगे, अगला भाग में हम पढ़ेंगे इसका तीसरा टॉपिक, सामान्य प्रस्तावना का तीसरा टॉपिक है अपराध में मानसिक तत्व, मेंटल एलिमेंट्स इन क्राइम। तो दोस्तों आज यहीं पे लेक्चर को समाप्त करते हैं। हमारे L P M S channel को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.